दोस्तों very good morning to all of you. आज के इस शानदार वीडियो में आप सभी का स्वागत करता हूं। आज का हमारा पहला प्रश्न बना है कि हाल ही में एक सैन्य अभ्यास आयोजित किया गया है, एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है कि 30 और 31 जुलाई, 30 और 31 जुलाई 2021 को भारत और किस देश के बीच में एक सैन्य अभ्यास जिसका नाम है कॉर्पेट आयोजित किया गया है। तो आंसर हो जाएगा इसको भारत और इंडोनेशिया के बीच में आयोजित किया गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा कि भारत और इंडोनेशिया, इंडिया और इंडोनेशिया के बीच में इस अभ्यास को आयोजित किया गया है। तो इसका एक फ़ोटो देख लेंगे सबसे पहले। आप देख सकते हैं यहाँ पर साफ-साफ लिखा है कि India and Indonesia joint patrol Corpat, ठीक है। अब इसके अलावा इससे जुड़े हुए कुछ रिलेटेड स्टैटिक जीके देखेंगे। तो इसमें आप देख सकते हैं लिखा है सबसे पहला कि ये सैन्य अभ्यास कब से कब तक आयोजित किया गया है। इसको दो दिन के लिए आयोजित किया गया है, पहला 30 जुलाई और दूसरा 31 जुलाई, दो दिन के लिए इसको आयोजित किया गया है। इस बार इसका कौन सा संस्करण, तो इसका 36वां संस्करण, कौन सा 36वां संस्करण आयोजित किया गया है। इस सैन्य अभ्यास को कहाँ पर आयोजित किया गया है, तो इस सैन्य अभ्यास को Indian Ocean region, Indian Ocean region में आयोजित किया गया है। अब इस अभ्यास का इसका फुल फॉर्म भी पूछा जा सकता है, तो कॉर्पोरेट नाम से ये जो अभ्यास है इसका फुल फॉर्म हो जाएगा कोऑर्डिनेटेड पेट्रोल। ये एक दो बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, इस वजह से इसको आप लोग रिमेंबर रखेंगे, कोऑर्डिनेटेड पेट्रोल ये इसका पूरा नाम है। अगला क्वेश्चन दोस्तों बनेगा कि हाल ही में भारत के किस राज्य में कृषि कर्ण, कृषि कर्ण नामक एक खेती को बढ़ावा देने के लिए एक हाईटेक परियोजना शुरू करी जा रही है। तो कृषि कर्ण नाम से ये जो योजना है इसको हाल ही में केरला में लॉन्च किया जा रहा है। कृषि कर्ण क्या है, ये एक तरीके से खेती की योजना है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा कि केरला में कृषि कर्ण नाम की एक योजना को लॉन्च किया गया है जिसके अन-, जिस, जिसके अंदर में ग्रीन हाउस बनाया जाएगा और फसलों का उत्पादन किया जाएगा। दोस्तों अभी खबरों में आप एक टर्म देख रहे होंगे जिसको सी ए टी एस के नाम से जानते हैं। तो ये जो सी ए टी एस है ये क्या है, इस पर बनेगा अगला प्रश्न। क्वेश्चन बनेगा कि जुलाई 2021 में भारत के किस टाइगर रिजर्व को global conservation assured tiger standard, जिसको बोलते हैं C A T S, conservation assured, C A का मतलब कंजर्वेशन एश्योर्ड और टी एस का मतलब है टाइगर स्टैंडर्ड, ठीक है, मान्यता प्रदान कर दी गई है। तो हाल ही में रिसेंट में इन तीनों जितने भी आपको ये दिख रहे हैं ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, ऑल ऑफ द अबव। ठीक है, तो केरला का ये परम्बिकुलम और बिहार का वाल्मीकि और वेस्ट बंगाल का जो सुंदरबन है, इन तीनों टाइगर रिजर्व को सी ए टी एस का दर्जा प्रदान कर दिया गया है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, इसको सी ए टी एस का दर्जा दे दिया गया है। अब इससे जुड़ा हुआ रिलेटेड स्टैटिक जीके कवर कर लेते हैं कि जुलाई 2021 में क्वेश्चन बनेगा कि कितने टाइगर रिजर्व को सी ए टी एस का स्टैंडर्ड दिया गया है। तो आंसर हो जाएगा कुल मिलाकर चौदह, फोर्टीन टाइगर रिजर्व को जुलाई 2021 में सी ए टी एस यानी कि global conservation assured tiger standard का स्टेटस प्रदान कर दिया गया है। इसमें आप देख सकते हैं लिखा है, लिखा है union minister of environment forest and climate change, जिनका नाम है भूपेंद्र यादव, अनाउंस्ड, उन्होंने अनाउंस कर दिया है फोर्टीन, चौदह tiger reserves as India have received. ठीक है, इंडिया के चौदह टाइगर रिजर्व को सी ए टी एस का दर्जा प्रदान कर दिया गया है। अब इसमें ये चौदह जो टाइगर रिजर्व हैं इनके नाम एग्जाम में आपसे घुमा फिरा कर पूछे जा सकते हैं, या फिर हो सकता है चूंकि ये टाइगर रिजर्व को सी ए टी एस का दर्जा दिया गया है तो एग्जाम में आपसे इनमें से टाइगर रिजर्व का नाम दिया जाएगा और पूछेगा कि वो कौन से राज्य से बिलोंग करते हैं। तो जिन चौदह टाइगर रिजर्व को ये स्टेटस दिया गया है उन चौदह की चौदह की लिस्ट आप देख सकते हैं। तो शुरू करते हैं, एक बार जल्दी से रिवीजन कर लेते हैं। असम राज्य के तीन टाइगर रिजर्व उसमें शामिल हैं, जिनके नाम आप देख सकते हैं Manas tiger reserve, orange tiger reserve, Kaziranga tiger reserve, ये तीन हो गए। इसके बाद में मध्य प्रदेश के तीन, जिनका नाम है Satpura tiger reserve, Kanha tiger reserve, Panna tiger reserve, ये तीन शामिल हैं। इसके बाद में तमिलनाडु के दो टाइगर रिजर्व शामिल हैं, अन्नामलाई और मुदुमलाई। ठीक है, महाराष्ट्र का एक है पेंच टाइगर रिजर्व, बिहार का है वाल्मीकि टाइगर रिजर्व, उत्तर प्रदेश का दुधवा टाइगर रिजर्व और वेस्ट बंगाल का सुंदरबन टाइगर रिजर्व, केरला का परम्बिकुलम टाइगर रिजर्व, कर्नाटका से आता है आपका बांदीपुर टाइगर रिजर्व। तो ये सभी टाइगर रिजर्व हैं, आप देख सकते हैं फोर्टीन की ये लिस्ट है जिनको हाल ही में सी ए टी एस का दर्जा प्रदान कर दिया गया है। इसके बाद में दोस्तों इंटरनेशनल नेशनल टाइगर डे हर साल 29 जुलाई को मनाया जाता है। चूँकि टाइगर की बात चली थी, नोट करके इस पॉइंट को भी नोट कर लेना कि हर साल 29 जुलाई को इंटरनेशनल टाइगर डे मनाया जाता है।
इसी के साथ में चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार 2021 किसे प्रदान किया गया है? तो यहाँ पर ये जो पुरस्कार है ये महाराष्ट्र बॉलीवुड की बहुत ही शानदार प्लेबैक सिंगर जिनका नाम है आशा भोसले, उनको इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है जिसका नाम है महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार 2021। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। आशा भोसले का फोटो देख सकते हैं जिनको इस सम्मान से सम्मानित किया गया है। अब दोस्तों चूंकि अवार्ड्स की बात चली है तो कुछ मई और जून महीने के कुछ अवार्ड्स हैं जिसका हम लोग रिवीजन भी करेंगे। जैसे कि पहला है जापान देश का order of the rising sun. ये हम लोग मई महीने के अवार्ड्स एंड ऑनर का थोड़ा सा रिवीजन कर रहे हैं। तो order of the rising sun Japan देश के द्वारा दिया जाने वाला एक अवार्ड है जो कि इस बार श्यामला गणेश को दिया गया है। इसके बाद में यूनेस्को का world press freedom award Maria Ressa को दिया गया है। मारिया रेसा को यूनेस्को का वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम अवार्ड दिया गया है। आफ्टर that आ जाता है आपका बिलबोर्ड म्यूजिक अवार्ड 2021 में icon award. Billboard music award 2021 में आइकन अवार्ड किसे दिया गया है? तो पिंक नाम से इस मूवी को दिया गया है। फिर अरलाइन पैच ग्लोबल विजन पुरस्कार गीता मित्तल को दिया गया है। ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, रिवीजन नहीं करोगे तो सब कुछ भूल जाओगे, रिवीजन करना बहुत ज़रूरी है। हाल ही में किस राज्य के द्वारा एक नए अवार्ड्स की शुरुआत करी गई है जिसका नाम है मनोज दास अंतर्राष्ट्रीय साहित्य पुरस्कार, और ये दिया जा रहा है उड़ीसा सरकार के द्वारा, इसको शुरू करने की घोषणा करी गई है। फिर उसके बाद में आ जाता है world food prize. World food prize Shakuntala Harak Singh को दिया गया है। ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको मैं लिख देता हूँ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। वर्ल्ड फूड प्राइज जो है ये शकुंतला हरक सिंह को दिया गया है। इसके बाद में आता है New York film, New York city international film festival में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता कौन चुने गए हैं? तो अनुपम खेर इसमें चुने गए हैं। Indian chamber of commerce ICC के द्वारा ग्रीन ऊर्जा पुरस्कार किसे दिया गया है? तो I R E D A IREDA को ये पुरस्कार दिया गया है। फिर वाइटले अवार्ड 2021 नुखुलू फोम को दिया गया है। इंटरनेशनल इनविंसिबल गोल्ड मेडल अंतर्राष्ट्रीय अजेय स्वर्ण पदक डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक को दिया गया है। World choreography award 2020, world choreography award 2020 Suresh Mukund को दिया गया है।
अंतर्राष्ट्रीय डबलिन साहित्य पुरस्कार, इंटरनेशनल डबलिन लिटरेसी अवार्ड 2021, ये वैलेरिया लुइसेली, वैलेरिया लुइसेली को दिया गया है। वर्ष 2021 का टेम्पलेटन पुरस्कार, वर्ष 2021 का टेम्पलेटन पुरस्कार किसे दिया गया है? तो आंसर हो जाएगा जेन गुडॉल। जेन गुडॉल को वर्ष 2021 का टेम्पलेटन पुरस्कार दिया गया है। फिर उसके बाद में आ जाता है भारत जैव विविधता पुरस्कार 2021, इंडिया बायोडाइवर्सिटी अवार्ड 2021, ये सांजी एनएम को दिया गया है। फिर आ जाता है आपका इटियन ग्लिचेस पुरस्कार 2021, तो इटियन ग्लिचेस पुरस्कार 2021 हॉकी इंडिया को दिया गया है। अब हम लोग कुछ एक दो अवार्ड्स जून महीने के भी रिवीजन कर लेते हैं। अब देखो जून महीने की अगर हम लोग लिस्ट देखें तो ओपन सोसाइटी प्राइज 2021 के के शैलजा को दिया गया है। Airport service quality award Cochin international airport को दिया गया है। India smart cities award contest के तहत बेस्ट स्टेट कौन चुना गया है? उत्तर प्रदेश को चुना गया है। बेस्ट स्मार्ट सिटीज़ अवार्ड 2021 में, 20 में सबसे अच्छा शहर कौन सा चुना गया है? तो इंदौर और सूरत दोनों का नाम इसमें आ जाता है। फिर उसके बाद में आ जाता है स्मार्ट सिटीज़ अवार्ड के अंतर्गत इनोवेटिव आइडिया अवार्ड किसे दिया गया? इंदौर को दिया गया है। सबसे अच्छा भारत में पासपोर्ट कार्यालय कौन सा है? तो रीजनल पासपोर्ट ऑफिस कोचीन को चुना गया है। एक और कर लेते हैं, उसके बाद में चलते हैं आगे। आउटस्टैंडिंग सिविल इंजीनियरिंग अवार्ड किसे दिया गया है? तो outstanding civil engineering achievement award Delhi metro को दिया गया है। तो ये सारे अवार्ड्स हमने रिवीजन कर लिए हैं। वापस से हम आ जाते हैं अपने ओरिजिनल वीडियो पर। अगला प्रश्न हमारा बनेगा विश्व रेंजर दिवस, वर्ल्ड रेंजर डे हर साल किस दिन मनाया जाता है? तो एवरी ईयर 31 जुलाई को, हर साल 31 जुलाई को ऑप्शन नंबर 20 का राइट आंसर हो जाएगा। हर साल 31 जुलाई को विश्व रेंजर दिवस, वर्ल्ड रेंजर डे मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर 20 का राइट आंसर हो जाएगा। इस दिन में अवेयरनेस फैलाई जाती है कि ड्यूटी के दौरान मारे गए या फिर घायल हुए जो रेंजर्स होते हैं उनकी याद में इस दिवस को मनाया जाता है। तो this point is also very important. आगे चलते हैं। जुलाई 2021 में ही, जुलाई 2021 में Will Eisner comic industry award, Will Eisner comic industry award, जिसको कॉमिक इंडस्ट्री का नोबेल पुरस्कार भी माना जाता है, तो ये किसे दिया गया है?
तो एक ग्राफिक डिज़ाइनर है जिनका नाम है Anand Radhakrishnan. Option number A इसका राइट आंसर हो जाएगा। आनंद राधाकृष्णन को जुलाई 2021 में Will Eisner comic industry award दिया गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसमें आप देख, देख सकते हैं ये ग्राफिक डिज़ाइनर है जिनको इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है, जिनका नाम है आनंद राधाकृष्णन। ठीक है, अब ये जो अवार्ड है, सबसे पहले तो ये जो आनंद है ये एक ग्राफिक डिज़ाइनर है जिनको इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। साथ ही साथ में इस अवार्ड को कॉमिक की दुनिया में ऑस्कर, कॉमिक का ऑस्कर के बराबर माना जाता है, कॉमिक के ऑस्कर के बराबर इसको माना जाता है। ये पुरस्कार आनंद के साथ साथ में एक और व्यक्ति को दिया गया है जो कि यूके देश से बिलोंग करते हैं, उनका नाम है कलरिस्ट जॉन पियर्सन। तो कलरिस्ट जॉन पियर, ये जॉन पियर्सन को भी दिया गया है। अगला प्रश्न बनेगा कि लोकमान्य तिलक राष्ट्रीय पुरस्कार 2021, लोकमान्य तिलक नेशनल अवार्ड 2021 जो है ये किसे प्रदान किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा Cyrus Poonawalla. Option number D इसका राइट आंसर हो जाएगा कि साइरस पूनावाला को लोकमान्य तिलक राष्ट्रीय पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है। This point is very important कि वर्ष 2021 का जो लोकमान्य तिलक राष्ट्रीय पुरस्कार है ये साइरस पूनावाला को दिया गया है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। साइरस पूनावाला का फोटो देख सकते हैं जिनको इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। साइरस पूनावाला जो वैक्सीन निर्माता company Serum Institute of India के प्रेसिडेंट हैं, उसके अध्यक्ष हैं, जिनको इस बार इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। अगला प्रश्न बनता है कि नौसेना स्टाफ के नए उप प्रमुख vice chief of naval staff के रूप में किसे अपॉइंट किया गया है? तो आंसर ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, vice admiral S N Ghormade. Vice admiral S N Ghormade को नौसेना स्टाफ के रूप में 31 जुलाई 2021 को चुना गया है। तो vice chief of naval staff के रूप में इनको चुना गया है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इनका फोटो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब चूंकि दोस्तों अपॉइंटमेंट को लेकर बात हुई है, छोटा सा रिवीजन कर लेते हैं। हाल ही में नए चुनाव आयुक्त कौन बनाए गए हैं? अनूप चंद्र पांडे बनाए गए हैं। बंधन बैंक के नए MD and CEO C S Ghosh बनाए गए हैं। Petroleum and natural gas regulatory board के नए अध्यक्ष संजीव नंदन सहाय को बनाया गया है। अब इसके बाद में दोस्तों आता है कि इलाहाबाद हाईकोर्ट के नए चीफ जस्टिस कौन बनाए गए हैं? तो आंसर हो जाएगा जस्टिस संजय यादव को इलाहाबाद हाईकोर्ट का नया चीफ जस्टिस बनाया गया है।
आगे चलते हैं, मंगोलिया देश, मंगोल देश का नया प्रेसिडेंट किसे बनाया गया है? तो उखना खुरेलसुख, उखना खुरेलसुख को बनाया गया है मंगोल देश का नया प्रेसिडेंट। आगे चलते हैं, इजराइल देश का नया प्रधानमंत्री प्राइम मिनिस्टर नफ्ताली बेनेट को बनाया गया है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इजराइल देश का नया प्राइम मिनिस्टर नफ्ताली बेनेट को बनाया गया है। इसके बाद में अगला क्वेश्चन बनता है कि किस राज्य सरकार ने मिशन निर्यातक बनो, मिशन निर्यातक बनो नाम से एक अभियान को लॉन्च कर दिया है? तो आंसर हो जाएगा हाल ही में राजस्थान ने, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। हाल ही में राजस्थान ने मिशन निर्यातक बनो, this is very important, this point is very important, mission निर्यातक बनो अभियान को लॉन्च किया है। आंसर हो जाएगा राजस्थान, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो मिशन निर्यातक बनो नाम से इस अभियान को राजस्थान सरकार ने लॉन्च किया है। इसमें क्या इसका उद्देश्य है? इसका उद्देश्य ये है कि छह आसान चरणों में ऐसे व्यापारियों को सपोर्ट करना जो कि विदेशों से व्यापार करना चाहते हैं। इंडिया के ऐसे व्यापारी जो विदेशों से अपना व्यापार करना चाहते हैं, उनके लिए इस अभियान को हाल ही में लॉन्च किया गया है। राजस्थान के बारे में समझते हैं। राजस्थान के मुख्यमंत्री का नाम है अशोक गहलोत। राजस्थान के राज्यपाल का नाम है कलराज मिश्रा। क्वेश्चन बनेगा, Bangalore international, Bangalore international airport limited ने airport in a box platform विकसित करने के लिए किस कंपनी के साथ में साझेदारी करी है? तो बैंगलोर इंटरनेशनल एयरपोर्ट लिमिटेड ने airport in the in a box, फिर से समझना, airport in a box platform को विकसित करने के लिए आईबीएम कंपनी के साथ में एक साझेदारी करी है। तो ऑप्शन नंबर 20 का राइट आंसर हो जाएगा, आईबीएम कंपनी के साथ में साझेदारी करी है। दोस्तों आज का क्वेश्चन जिसका आंसर आपको देना है कि हाल ही में नजीब मिकाती को किस देश का प्रधानमंत्री चुना गया है? अपना आंसर कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। Thank you for watching this awesome video.